साशिकाल जी दर्शकानादा स्वागत है प्रोग्राम इतहास दिकालते विच गत्ती अगस्त उन्नी सुच्छ पंजानू पारद्य राश्ट्रुपती ने राज पुन्रगठन बिल नू अपनी सेहमती दे दिती जिसनों हुन राज पुन्रगठन अक्ट वजो जाने आजाना राजबुन्रगठन आक्ट ने पार्ति राज आते प्रदेशा दियां सीमावानू परिबाशत करनते उनानू पाशाईश रिखामा दे अधारते संगठित करन दी कोशिश की थी पामे के उनी सो चपंजा तो पार्ति राजा दियां हदां विच बहुत सारियां तब दिलिय आक्ट समिधान दी सत्वी सो देनाल ही उनी सो चपंजा विच होंद विचाया सी उनी सो संताली विच अजादी तो पहला ब्रिटिश पार्ति समराज नू पारत दे प्रांता विच सिद्धा ब्रिटिश अफसरां द्वारा शासन किता जानता सी यते रियास्ता नू स्थान नितावां तवारा शाशन विच वंडिया गया सी उनी सो संताली विच अजादी तो बाद बिटिश पारत नू पारत अते पाकिस्तान दे वक्वक राजा विच वंडिया गया सी इस तो बाद रियास्ता नू पारत जा पाकिस्तान विच शामल हो गया सी जदो कि कुछ ने पा पारत नूँ एक प्रभू सत्ता संपन लोकतंत्री गंडराज बनाया नवा गंडराज वी राजा दा संग होना सी यते सविधान ने तिन किसमा दे राजानू परिभाशित केता सी जिना विच पाग ए राज जो ब्रिटिश पारत दे सापका गवर्ना दे सूबे जिना दा शा आपका मुख कमिश्णना दे सूबे आते को छ्रियासता शामल सन अधे पाग डी राज सन अंडेमा निकलोता पाग डी राज सी जिसता प्रभंद लेफ्टीनेंट गवर्नर द्वारा किता जांदा सी अजादी तो बाद दे सालां विच नवी राजा दी सिर्जना दा करनवालियां राजने तक लहरां विक्सत अते मजबूर होण लेगियां इस संब्ध विच सब तो पहलीयां लेहरां विचो एक सी की मदरास राज्टे उतरी हिस्से विच इक तेलगू बोलन वाला राज बनाया जावे 1953 विच मदरास राजते 16 तेलगू बुलन वाले जिले आंत्रपरदेश दा नवा राज बन गए 1950 तो 56 दोरान राजतियां हदा विच छोटियां छोटियां तब दिलियां कीतियां जा रियां सा बिलास पूर एक छोटे राज नू एक जुलाई उन्नी सो चुरंजा नू हिमाचल परदेश विच मिला दिता क्यासी हते फ्रांसिसी पारत दा सापका एंकलेव चंद्र नागोर 1955 विच पच्मी बंगाल दा हिस्सा बन क्यासी तेल्गू बोलन वाले लोका लहि आंधरा परदेश बंण तो बाद हुली हुली हुला नेवि वक्रे राजादी मांघ करनी शुरू कार दिती हधे पारत हरकार्त तेव वक्वक पाशावा बोलन वाले लोका लहि वक्रे रा जलाढ ख ऱय हैं चुनौती एसी की पारद बहुत सारियां पाशामा आते उप बोलियां वाला देश है अंत विचे फैसला किता गया कि किसे राज दा विकास बहुत हाद तक खेतरी पाशा दे विकास उत्ते निरबर काता है पामे की बहुत सारी आलोचका ने इस पाशाई विचोडे न वंड वज्जो दरसाया गांधी वरगी नेता दा विचार सी की सिख्या जम हूरियत दे असल तत दे नाल नाल सिर्फ सदारन पेंडवासियां नू समझाया जा साकता है उनना दी खेतरी पाशा विच इसले राजा दी पाशाई वक होना एक चैंगा विचार जापता सी पारत सरकार द्वारा बढाएं गए सिख्या कमीशन दावी मनना सी की जेकर विद्यारतियानू उना दी मात पाशा वेचे सिख्या पदाण किती जान दी है ता उनानू सिख्या पदान करना असान होंता है क्योंकि पाशाई एक अदार साधन सी जिस राही दो लोग एक दुझे नाल संचार करते हैं अन्त विच सपश संचार विचाना देयादान पदान अन्त विच विकास वल ले जानता है राजा दी पाशाई वंड अग्ये वदन दा फैसला किता किता है इस कमीशन द्वारा किते गए कम दी निगरानी बलब पंत द्वारा किती गई सी जो दिसंबर उन्नीस सो चुरंजा तो ग्रह मंत्री वज्जो सेवा ने बारे से 1955 विच कमीशन ने पार्ती राजा दे पुन्रगठन दी सफारिश करन वाली एक रिपोर्ट दा खरडा त्यार किता कत्ती अगस्त उन्नीस सो चपंजा नू राज पुन्रगठन आक्ट पास होया आते उसे सालीक निवंबन नू लागू होया हाला कि इस तो पहला पारादे सविधान विच एक महत्रपून सोद दी लागू हो गई सी इस नवी सोद दे तहत पागे पागवी पागसी यते पागडी राजा विच मजूदा अंतनू खतम कर देता गया आते ओ राजा वजो जाने जान ले कि जदो कि पागसी यते का डिले जुले रहो साड़ी चानल दिना आल साशिकार